Hello everyone, Welcome to Korn Study यह है Sports का Lecture 2 इससे पहले मैं Lecture 1 डाल चुका हूँ अगर आपने वो नहीं देखा है तो उपर आई बटन पे क्लिक तरके उसको देख सकते हैं और जो लोग इस चैनल पे नहीं हैं उनके लिए मैं इन्फोमेशन दे रहता हूँ कि हम regular basis पे quiz करवाते हैं हमारे telegram group पे तो in case अगर आपने हमारा telegram group नहीं जोइन किया है तो नीचे description box में उसका link दिया हूँ है मैंने आज भी एक quiz है आज यानि कि 11 जुलाई को जब मैं वीडियो बना रहा हूँ शाम को 7 बज़े आपका quiz होगा telegram group पे हमारे इनकेस ये वीडियो आप बात में देख रहे है तो आपके लिए एक suggestion है कि जो bell icon है जब आप उसको press करेंगे तो तीन options दिखेंगे आपको all, personalized or none आपने all पे click करना है ताकि next time जब हम वीडियो डालें आपको तब मिल पाए हमने general awareness की एक playlist बनाई हुई है ताकि हम जो भी वीडियो डाल रहे है general awareness पे वो सब आपको एक जगा मिल सके इस playlist में जाके आपको idea मिल सकता है कि अभी तक हम कितनी चीज़े cover करवा चुके हैं अगर आप इस channel पे नए हैं और आप पिछले lectures मिस कर चुके हैं तो आप playlist में जाके पिछले lectures मिस देख सकते हैं इस तरीके से हमने और भी playlist बनाई हुई है जैसे की maths की playlist है reasoning की playlist है और हमारा इस समय exam focused किया है JK SSB class 4th exam सबसे पहले हम आपको इसका पूरा syllabus करवाएंगे sample papers देंगे उसके बाद हम next exam पकड़ेंगे जो कि JK Bank होगा लेकिन पहले इसको complete करेंगे इसका course complete करवाया जाएगा फिर आगे JK Bank पे move करेंगे हम तो I guess अब सब कुछ clear हो चुका होगा regarding syllabus लेकिन अगर आपका फिर भी कोई doubt है तो नीचे मैने description में Facebook, Instagram and Telegram तीनों का link दिया है आप कहीं पी भी हमसे कुछ भी भूच चकते हैं आज का question आप जानते हैं मैं हमेशा आपको एक question पूचता हूँ वीडियो में आज का question आपके लिए है What is the new name of Firoz Shah Kotla Ground Firoz Shah Kotla Ground का नया name क्या है आपने इसका answer नीचे comment box में करना है and I hope सारे बच्चे जो भी ये वीडियो देख रहे हैं वो सब इसका answer करेंगे ओके तो लेक्टी स्टार्ट करते हैं आज का पहला question है Sebastian Vittal who is set to leave Ferrari at the end of 2020 Formula 1 season belongs to which country तो question कह रहा है कि Sebastian Vittal इस country से belong करते हैं the answer is Germany अगर मैं Sebastian Vittal की बात करू तो ये one of the highest paid drivers है and ये अभी तक 14 races जीते हैं आगे चलते हैं question second which is the venue of FIFA Under-17 Women World Cup that has been re-scheduled for February-March 2021 तो question कह रहा है कि जो FIFA Under-17 Women World Cup है उसको re-schedule किया जा रहा है लेकिन पहले schedule कहा था schedule पहले भी ये इंडिया में था अब भी इंडिया में ही है लेकिन पहले ये November महिने में होना था 2020 में लेकिन आप जानते हैं कि COVID-19 pandemic चल रहा है इस वज़ा से इसे re-schedule किया गया है तो इसका answer है इंडिया और ये next year में होगा February-March में फिलाल इसको re-schedule कर दिया गया है question 3 who was the head of the International Cricket Council Cricket Committee which has recommended to ban using saliva to polish the ball question कह रहा है कि जो ball को polish करते हैं using saliva actually होता कहा है जो ballers होते है वो ball की shine को maintain करने के लिए एक side पे उसको saliva से रगड़ते हैं मलते हैं ताकि ball एक side से shine रहे और दूसी side से उसकी shine खतम हो जाए इससे क्यों होता है baller को in swing और out swing करने में मदद मिलती है question कह रहा है कि जो ball को polish करने की जो practice थी इसकी against इसी क्रिकेटर ने बोला है वो क्रिकेटर कौन है तो answer अनिल कुम्बले है और reason COVID-19 pandemic है आप जानते हैं COVID-19 pandemic काफी तेज़ी से spread होती है तो और नाचली हमारे जो थूक होती है जो हमारा saliva होता है उसमें उसके वाइरस होते है इसे लिए अनिल कुम्बले ने ये suggestion दिया था इस practice को खतम कर देना चाहिए या for the time being इसको stop कर देना चाहिए question no.4 Edith Ediris who recently announced his retirement is associated with which sport and the answer is football बात करते हैं इनके बारे में तो ये इस पेइन टीम के लिए खेलते थे अगर आप फुटबॉल देखते हैं तो आप जानते होंगे कि फुटबॉल में पोजिशन होती है midfielder, striker, defender ये striker थे इन्होंने तोटल 172 गोल्स किये है जो की 6th highest है इस समय Question No.5 है Which Indian is the head of the Cricket Committee of International Cricket Council जो ICC है, International Cricket Council इसकी जो Cricket Committee है, उसका head corner है And the answer is Anil Kumle Question No.6 है Which tennis championship is scheduled to be held from 31st August to September 13th this year without spectators And the answer is US Open ये New York में होने वाली है 31st August और September 13th के बीच में और ही without spectators करवाई जाएगी और reason वही है Coronavirus, COVID-19 आगे चलते है Question No.7 Sanjita Chanu Who is said to receive the Arjun Award for 2018 is associated with which sport? And the answer is Weight Lifting बात करूँ अगर मैं Sanjita Chanu के बारे में तो जो 2014 और 2018 का Commonwealth Games हुआ था उसमें वो हमारे लिए गोल मेडल लेकर आये वेड लिफिटिंग में Question एरत है Which sports governing body has approved USD 1.5 billion worth COVID relief plan to support its community? Question कह रहा है कि कौन सी sports की governing body है जो 1.5 billion dollar करचेगी as a COVID relief plan अपनी community को survive करने के लिए And the answer is football और governing body कोन है? Football की governing body है FIFA आगे चलते है Question 9th है Who has been named as India's most valuable test player for 21st century by Wisden? So question कह रहा है कि most valuable test player कोन है 21st century का? Answer is Ravinda Jadeja अब आपने ध्यान रखना है कि ये India का most valuable test player है India का अगर आपसे world आ चाएगा तो वहाँ पर आएगा मुथाया मुर्ली धर्न Basically Wisden क्या करता है Wisden एक rating निकालता है MVP करके that is most valuable player इसमें इंडिया में Ravinda Jadeja को मिलेते 97.3% जो की हाइस थे इसलिए Ravinda Jadeja is the most valuable Indian test player आगे चलते है Question 10 ते हमारे बास Which racing driver has won Formula 1 Austrian Grand Prix event ध्यान से देखना word है Austrian ना कि Australian Answer है इसका Veltary Bottas ये फिनलांड के रहने वाले हैं और टोटल अभी तक 8 races जीच चुके हैं Question 11 ते है Who is the winner of the US Open 2019 Men's title 2019 की बात करो है 2020 अभी होना है 19th का जो US Open था उसमें कौन जीता है And the answer is Raffel Nadal Raffel Nadal स्पेन के रहने वाले है Question 12 ते हमारे बास Which Indian Grand Master recently won the Canes Open Chess Tournament Answer है D.Kurkesh D.Kurkesh के बारे में एक fact पताता हूं कि D.Kurkesh ना दुनिया के second youngest chess player है इनकी एज इस समें सिफ 13 years है Question 13 Saharat Kamal N.G. Satyan who were making news recently belongs to Vidh's court Answer है Table Tennis Question 14 Which tennis star recently won the Dubai Champions for the first time since 2013 And the answer is Novak Djokovic इनके बारे में एक fact है And the fact is कि इस समें No.1 है Tennis में Question 15 है Asneem Mir and Maan Singh who were in news recently belongs to Vidh's court यह सारे questions यह सारे रीसेंट की questions है recent news में आए लोग हैं इसलिए बहुत ही important है आपके लिए इस exam के लिए And the answer is Vidminton Question 16 Shefali Varma who was making news recently is a famous personality in Vidh's court So question कह रहा है कि यह recently news में है और यह recently news में किस वज़ा से है यह पताता हूं है इन्होंने total 161 runs बनाये थे एक match में T20 के जिस वज़ा से यह ICC जो ranking होती है women's की उसमें number one spot पे आगे थी और coincidentally equation number 16 है और इनकी age भी 16 है तो आप समझ गए होंगे मैं किस sport की बात कर रहा हूं दा आंसर इस cricket question number 17 है who is the only Indian player to feature in the ICC women T20 World Cup team of the tournament तो question कह रहा है कि जो ICC की team of the tournament बनी है उसमें सिर्फ एक Indian player है उस Indian player का क्या नाम है तो नाम है Poonam Yadav अगर Poonam Yadav के वारे में बात करें तो इन्होंने इस particular tournament में 163 runs बनाए थे और 10 विगे ली थी और ये एक all-rounder है आगे बढ़ते है question number 18 है Jaydev Unartkat is the captain of which regional cricket team that has won its maiden Ranjit Trophy और इसका आंसर है Saurashtra cricket team Saurashtra cricket team अपनी पहली Ranjit Trophy जीती है question 19 है Dana is a legendary javeline champion who passed away recently belong to which country and the answer is Czech Republic question number 20 है Roger Mayweather who recently passed away was a world champion and trainer in which sport Roger Mayweather के अभी भी डेथ हुई है यह किस sports के world champion थे इसका आंसर है boxing Roger Mayweather two-time world champion है boxing में तो इस वीडियो से इत्रह ही इसकी PDF में टेलिग्राम चैनल पर डाल दूँगा total 4 lectures आने थे 2 lecture हो चुके हैं 2 lecture बाकी है and 1 static का lecture आएगा तो current के 4 और static का 1 total 5 lecture में sports आपका पूरा कबर हो जाएगा thank you and god bless you all